दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel online panchayat में। आप सभी को पता ही है मेरे YouTube channel online panchayat है और आप अधिक से अधिक सब्सक्राइब करें जिससे आपको मेरे प्रत्येक नए वीडियो और प्रत्येक नए अपडेट की जानकारी प्राप्त होती रहे। दोस्तों, जैसा कि हम हर अपडेट से अवगत होते जा रहे हैं तो उसी के तारतम्य में दोस्तों आज हम देखेंगे मध्य प्रदेश राज्य निर्वाचन आयोग द्वारा जो दो महत्वपूर्ण आदेश हैं, जैसा कि आप सभी को पता ही आचार संहिता लग चुकी है, चल रही आचार संहिता और नाम निर्देशन पत्र भी भरा रहे हैं सरपंच महोदय के, पंच महोदय के, जनपद सदस्य के, जिला पंचायत सदस्य के, सभी के। दोस्तों उसमें जो भी जानकारी महत्वपूर्ण लग रही है उस सब पर मैं वीडियो बनाते जा रहा हूँ। और भी आपको कोई जानकारी चाहिए हो तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, मैं उस पर ज़रूर वीडियो बनाकर पोस्ट करूँगा। ठीक है, छो, भली छोटी से छोटी जानकारी हो दोस्तों, मैं मैं बिल्कुल जो जीरो से भी जिनको पूछना है वो आसानी से पूछ सकते हैं। तो चलिए आज हम दो जानकारी के बारे में और देखेंगे। तो एक तो दोस्तों हम ये देख रहे हैं, हर वोट कीमती हर निकाय महत्वपूर्ण मध्य प्रदेश राज्य निर्वाचन आयोग क्रमांक दो सौ सत्तर भोपाल दिनांक तीस पाँच दो हज़ार बाईस को ही आदेश निकला है। प्रति कलेक्टर एवं जिला निर्वाचन अधिकारी स्थानीय निर्वाचन जिला समस्त मध्य प्रदेश। इस वीडियो में दोस्तों हम ये भी देखेंगे किस तरह से क्या-क्या कलर में जो है मतपत्र रहेंगे, सरपंच महोदय, पंच महोदय सभी के अलग-अलग कलर के, वो भी देखेंगे। तो विषय है त्रिस्तरीय पंचायत आम निर्वाचन वर्ष 2022 संपन्न कराए जाने हेतु मतदान कर्मियों की आवश्यकता के आकलन एवं दायित्वों के संबंध में। ठीक है, मतदान कर्मियों की आवश्यकता के आकलन एवं दायित्वों के संबंध में, मतलब कितने मतदान कर्मी अब जरूरत, मतदान कर्मी की जरूरत होगी, उनके क्या क्या दायित्व होंगे उसके संबंध में, क्योंकि इस बार सारे चुनाव जो हैं मत पत्र और मत पेटी के माध्यम से किए जा रहे हैं। संदर्भ भी है दोस्तों, आयोग का पत्र क्रमांक ये दिया हुआ है। उपरोक्त विषयांतर्गत आगामी त्रिस्तरीय पंचायत आम निर्वाचन वर्ष 2022 मत पत्र मत पेटी से संपन्न कराया जाना है। समस्त पदों के निर्वाचन एक साथ मत पत्र मत पेटी से कराए जाने की स्थिति में कतिपय जिलों द्वारा मतदान कर्मियों की आवश्यकता के आकलन तथा पीठासीन अधिकारी के अतिरिक्त अन्य मतदान कर्मियों के दायित्वों के संबंध में परीक्षा इच्छा की गई है। ठीक है, मतदान कर्मियों की नियुक्ति तथा दायित्वों के संबंध में आयोग के संदर्भित पत्र तथा रिटर्निंग अधिकारी की हस्त पुस्तिका एवं पीठासीन अधिकारी के लिए मार्गदर्शिका में उल्लेख किया गया है। तथापि वर्तमान परिस्थितियों को दृष्टिगत रखते हुए मतदान दलों के नियोजन एवं दायित्वों के संबंध में निम्नानुसार अतिरिक्त निर्देश प्रसारित किए जाते हैं। ये एडिशनल जो है निर्देश हैं दोस्तों। तो क्या है, रिटर्निंग ऑफिसरों के लिए हस्त पुस्तिका जो जुलाई 2020 संस्करण है कि अध्याय सात मतदान कार्मिक नियुक्ति एवं प्रशिक्षण में मतदान दलों के संबंध में 10% अधिक मतदान दलों के गठन का उल्लेख किया गया है। साथ ही यह भी उल्लेखित है कि आम चुनाव के समय प्रत्येक मतदान दल में एक पीठासीन अधिकारी एवं तीन या चार मतदान अधिकारी रखे जाएँगे। जी हाँ दोस्तों, उपरोक्त अनुसार मतदान दल में पीठासीन अधिकारी के साथ तीन या चार ज़िले में कर्मचारियों की उपलब्धता के आधार पर मतदान अधिकारी नियुक्त किए जा सकते हैं। आयोग के संदर्भित पत्र दिनांक 10 बारह 2021 कंडिका चार तीन में 20 प्रतिशत अधिक मतदान दलों के गठन का उल्लेख किया गया है। यह उल्लेख तत्समय प्रचलित कोविड 19 के संक्रमण को ध्यान में रखते हुए किया गया था। वर्तमान में विकास खंड के कुल मतदान केंद्रों के आधार पर आवश्यकता से 10 प्रतिशत अधिक मतदान दलों का गठन किया जावे। मतलब जितनी भी आवश्यकता है पोलिंग बूथ है, उससे 10 प्रतिशत अधिक जो है एक्स्ट्रा में मत, जो है दल का गठन किया जाए, जिससे कभी ज़रूरत पड़े तो दूसरे दल को भेजा जाए, ठीक है। इसके बाद है मतदान अधिकारियों के कर्तव्यों का विवरण पीठासीन अधिकारियों के लिए मार्गदर्शिका जो मार्च 2022 में हुई थी कि अध्याय छह में दिया गया है कि जो मतपत्र एवं ईवीएम से एक साथ होने वाले निर्वाचन की दृष्टि से दिए गए हैं, वर्तमान में क्या हो रहा है? त्रिस्तरीय पंचायतों के आम निर्वाचनों में समस्त पदों के निर्वाचन मतपत्र और मतपेटी से ही संपन्न कराए जा रहे हैं। इन परिस्थितियों में मतदान प्रक्रिया के सुव्यवस्थित और दक्षतापूर्ण संचालन के लिए विभिन्न मतदान अधिकारियों को निम्नानुसार कार्य सौंपा जाना चाहिए। ये थोड़ा चेंजेस है, ध्यान से देखिए। मतदान अधिकारी क्रमांक वन, जैसे आप सभी को पता है कि एक नंबर के अधिकारी रहते हैं, पहले पीठासीन अधिकारी, फिर एक, दो, तीन, चार ऐसे रहते हैं। तो मतदान अधिकारी क्रमांक वन का क्या काम रहेगा ये देख लीजिए। मतदाता सूची एवं अमिट स्याही का प्रभारी, मतदान अधिकारी क्रमांक एक को क्या बनाना है, क्या रहेंगे वो? मतदाता सूची मतलब वोटर लिस्ट एवं अमिट शाही का प्रभारी, मतलब जो शाही लगती है आपकी उंगली पर उसके प्रभारी रहेंगे। इसके दायित्व वही होंगे जैसे कि पीठासीन अधिकारियों के लिए मार्गदर्शिका अध्याय छह में वर्णित किए गए हैं। अब मतदान अधिकारी क्रमांक दो, पंच एवं सरपंच पद के मतपत्रों का प्रभारी, मतलब जो क्रमांक दो के जो मतदान अधिकारी होंगे उनको क्या करना है, पंच एवं सरपंच पद के मतपत्रों के प्रभारी रहेंगे। यह अधिकारी मतदाता को मतपत्र प्रदान करेगा। पंचायतों के आम निर्वाचन में मतदाता को पहले पंच और सरपंच पद के लिए क्रमशः सफेद और नीले रंग के मतपत्र दिए जाएँगे। मतलब मतदाता को पहले पंच का और मतलब पहले पंच और फिर सरपंच पद का, है ना। तो पंच पद के लिए क्या दिया जाएँगे, सफेद कलर के जो है मतपत्र दिए जाएँगे और सरपंच पद के लिए नीले रंग के। ये ध्यान से रखिए दोस्तों, सरपंच पद के लिए नीले रंग के और पंच पद के लिए सफेद रंग के। पंच सफेद, सरपंच नीले, ये रंग रहेगा, मतपत्र दिए जाएँगे। इस अधिकारी को यह जानकारी, यह सावधानी रखनी होगी कि मतदाता को पंच पद हेतु उसी वार्ड से संबंधित मतपत्र दिया जाए जिस वार्ड की मतदाता सूची में उसका नाम अंकित है। यह अधिकारी मतदाता सूची में अंकित मतदाता का अनुक्रमांक पंच पद के लिए उससे, उसे दिए गए मतपत्र के प्रतिपर्ण पर दर्ज करेगा और प्रतिपर्ण पर मतदाता के हस्ताक्षर या अंगूठा निशान लेगा। यही अधिकारी मतदाता को सरपंच पद के लिए मतपत्र देगा और प्रतिपर्ण पर मतदाता सूची अनुसार उसका अनुक्रमांक पुनः दर्ज करेगा और प्रतिपर्ण पर मतदाता के हस्ताक्षर या अंगूठा निशान लेगा। इसके बाद यह अधिकारी मतदाता को मोड़कर मतपत्र देगा और साथ में मत अंकित करने के लिए घूमते हुए तीनों वाली रबड़ की मोहर स्याही लगाकर देगा। कौन सी स्याही है?
घूमते हुए तीरों वाली रबर की मोहर स्याही लगाकर देगा। ठीक है, तो ये मतदान अधिकारी क्रमांक दो का हो गया काम। अब हम देखने जा रहे हैं मतदान अधिकारी क्रमांक तीन, इनका का, क्या कार्य रहेगा? जनपद एवं जिला पंचायत सदस्य के मतपत्र के प्रभारी रहेंगे ये। किसके? जनपद एवं जिला पंचायत सदस्य पद के मतपत्र के प्रभारी। इस अधिकारी का कार्य मतदान अधिकारी क्रमांक दो के समान ही है। अंतर केवल इतना है कि यह अधिकारी मतदाता को जनपद पंचायत सदस्य के लिए पीले रंग का मतपत्र, मतलब जनपद पंचायत सदस्य के लिए कौन से रंग का रहेगा? पीले रंग का, तथा जिला पंचायत सदस्य के लिए गुलाबी रंग का मतपत्र होगा, है ना। तो कौन कौन से हो गए? पंच पद के लिए सफेद, जैसे हमने यहाँ देखा पंच पद के लिए सफेद, सरपंच पद के लिए नीले रंग का, इसी प्रकार जनपद पंचायत सदस्य के लिए पीले रंग का, जिला पंचायत सदस्य के लिए गुलाबी रंग का, है ना, ये मतपत्र रहेंगे। ये अधिकारी भी मतदान अधिकारी क्रमांक दो की भांति ही प्रत्येक जारी किए गए मतपत्र के प्रतिपर्ण पर मतदाता का अनुक्रमांक दर्ज करेगा और प्रतिपर्ण पर हस्ताक्षर अंगूठा निशानी लेगा। अब हम देखने जा रहे हैं मतदान अधिकारी क्रमांक चार, मत पेटी के प्रभारी होंगे ये। तो यह क्या करेंगे? मत पेटी से निर्वाचन कराए जाने की स्थिति में मतदान अधिकारी क्रमांक चार का दायित्व अपेक्षाकृत आसान होता है। इसे मत पेटी पर सतत निगाह रखनी होती है तथा यह देखना होता है कि मतदाता मत अंकित करने के पश्चात मतपत्र मत पेटी में ही डाले। यह अधिकारी बीच बीच में पुशर की सहायता से मत पेटी में डाले गए मतपत्रों को अंदर भी ढकेलता रहता है ताकि मत पेटी की पूरी क्षमता का उपयोग हो सके, है ना। बार बार उसको ढकेलना भी रहता है जिससे कि जो मतपत्र की जो मत पेटी है वो सही तरीके से फिलअप हो सके। यह कार्य मत मात्र सतत निगरानी का कार्य है। विशेष परिस्थितियों में जब मतदान दल का गठन पीठासीन अधिकारी एवं तीन मतदान अधिकारियों के बीच किया जाए, यह दायित्व एवं निरीक्षण पीठासीन अधिकारी स्वयं कर सकता है। अब यह भी स्पष्ट किया था कि मतदान दल में यदि मतदान अधिकारी क्रमांक चार नियोजित किया जाता है तो इस हेतु सामान्यतः एक चतुर्थ श्रेणी कर्मचारी की नियुक्ति की जाए। इस संबंध में रिटर्निंग ऑफिसर के लिए हस्तपुस्तिका निर्वाचन संदर्शिका जून 2009 संस्करण के अध्याय तीन करने का साथ द्रष्टव्य है। चूंकि त्रिस्तरीय पंचायत आम निर्वाचन वर्ष 2022 मतपत्र मतपेटी से संपन्न कराए जा रहे हैं, ध्यान से देख लीजिए दोस्तों, क्योंकि ये वीडियो जो है आम व्यक्ति के लिए भी और अधिकारी कर्मचारी गण के लिए भी है। अधिकारी कर्मचारी गण के लिए इसलिए कि पूरी जो है ध्यान से पूरे कार्य किए जाए, और आम व्यक्ति के लिए इसलिए कि वो भी ध्यान रखे कि किस मतपत्र का कौन सा कलर रहेगा और किस तरह से हमें पूरी प्रोसेस करनी है। अतः निर्वाचन कार्य से जुड़े अधिकारियों के मार्गदर्शन हेतु रिटर्निंग ऑफिसर के लिए हस्तपुस्तक निर्वाचन संदेशिका जून 2009 संस्करण तथा पीठासीन अधिकारियों मार्गदर्शिका मई 2009 संस्करण आयोग की वेबसाइट पर उपलब्ध अपलोड की गई है। इस हेतु लिंक जैसा मैंने बताया आपको M P local election dot G O V dot in को ओपन करना है और मैं बता दूंगा आप किस तरह से पूरी डिटेल कर सकते हैं। तो इसमें प्रकाशित सामग्री के मेन्यू पंचायत सेलेक्ट कर तत्पश्चात मार्गदर्शिका में जाकर सरल क्रमांक पचास इक्यावन से उक्त पुस्तिकाएं डाउनलोड की जा सकती हैं। संपूर्ण निर्वाचन मतपत्र मतपेटी से होने की दशा में मतदान दल को मतदाता रजिस्टर प्रदान करने की आवश्यकता नहीं है। संपूर्ण निर्वाचन मतपत्र मतपेटी से होने की दशा में मतदान दल को मतदाता रजिस्टर प्रदान करने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि मतदाता का अनुक्रमांक अंकित करने एवं हस्ताक्षर या अंगूठा निशान लेने की कार्रवाई मतपत्रों के प्रतिपण पर की जाएगी। जी हाँ दोस्तों, ठीक है। तो मतदान दल में दो महिला कर्मचारियों के नियोजन के संबंध में आयोग के संदर्भित पत्र दिनांक दस बारह दो हज़ार इक्कीस कंडिका सात अनुसार जारी निर्देश ही लागू होंगे। ऐसे कर्मचारी जिनकी सेवानिवृत्ति में छह माह या उससे कम समय अवधि शेष हो, उन्हें मतदान दल में शामिल नहीं किया जाए। ऐसे कर्मचारियों से निर्वाचन संबंधी अन्य कार्य संपादित कराए जा सकते हैं। कृपया उपरोक्त अनुसार मतदान दलों के गठन हेतु मतदान कर्मियों का नियोजन करने का कष्ट करें। यह ध्यान रखा जावे कि मतदान दलों का गठन एवं रेंडमाइजेशन का कार्य एनआईसी द्वारा विकसित सॉफ्टवेयर सेक सीईएमएस के माध्यम से ही किया जाना है। अपने ज़िले में उक्त सॉफ्टवेयर में दर्ज अधिकारी कर्मचारियों की प्रविष्टियों तथा उपलब्धता के उपलब्धता के आधार पर आवश्यकता अनुसार मतदान दलों का गठन किया जाना सुनिश्चित करें। उक्त पत्र की प्रति समस्त returning officer R O A R O सहायक रिटर्निंग ऑफिसर, मास्टर ट्रेनर्स, पीठासीन अधिकारियों को उपलब्ध कराना सुनिश्चित करें। प्रशिक्षण के समय मतदान अधिकारियों को भी निर्देशों से अवगत कराया जाए। कृपया उपरोक्त अनुसार ज़िले में उपलब्ध अधिकारी कर्मचारियों का युक्ति युक्त चयन करते हुए मतदान दलों का गठन किया जाना सुनिश्चित करें। इसके उपरांत भी यदि मतदान दल का गठन करने में किसी तरह कठिनाई आती है तो आयोग को प्रस्ताव भेजकर मार्गदर्शन अनुमति प्राप्त करें। संलग्न उपरोक्त अनुसार सचिव महोदय, मध्य प्रदेश राज्य निर्वाचन आयोग द्वारा आदेश निकाला जा चुका है और प्रतिलिपि भी दी जा चुकी है। ठीक है दोस्तों, ये महत्वपूर्ण आदेश है और और भी जो जो अपडेट आते रहते रहेंगे मैं आपको उसके बारे में बताते रहूँगा। एक इलेक्ट्रिसिटी से संबंधित और आदेश है दोस्तों, वो भी मैं आपको जल्दी बता देता हूँ। या दोस्तों मैं इसके लिए इलेक्ट्रिसिटी के लिए एक अलग वीडियो बना देता हूँ, ये वीडियो ज़्यादा बड़ा हो जाएगा तो आप इसमें ध्यान से देख लीजिए। इसमें कलर्स भी दिए और किस तरह से हमें पूरी प्रोसेस करना है वो दिया हुआ है। ठीक है तो दोस्तों आ, हर तरह की अपडेट से अवगत होने के लिए आप मेरे साथ बने जुड़ रहिए। आपको पता ही है मेरे यूट्यूब चैनल online panchayat है और आप अधिक से अधिक सब्सक्राइब करें जिससे आपको मेरे प्रत्येक नए वीडियो और प्रत्येक नए अपडेट की जानकारी प्राप्त होती रहे। तो दोस्तों आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।